हाँ चौधरी साहब, अभी आपने पाँच हज़ार रुपये का चेक और ये भारत का संविधान इस बिटिया को रोशनी को दिया है, क्यों दिया है?
इस उम्मीद के साथ में मैंने जब अभी इस बेटी ने इंटरव्यू दी ले रही थी तो मुझे पता लगा कि इसके पास में संसाधनों की बड़ी मैंने महसूस किया कमी है।
जी।
और मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि अगर कहीं ऐसे प्रतिभाशाली बच्चे मुझे मिलते हैं तो मैं उनको प्रमोट करने की, आगे बढ़ाने की हमेशा कोशिश करता हूँ। और इस बच्ची में प्रतिभा है और मेरा विश्वास है कि एक दिन ये बहुत अच्छी पत्रकार बनेगी और देश और दुनिया के सम्मुख हमारे समाज की जो समस्याएं जो अभी उठनी बाकी हैं, निश्चित रूप से ये एक नया कीर्तिमान करेगी, समाज का नाम रोशन करेगी और समाज के लिए एक ऐसा जो समाज उम्मीद करता है, एक अच्छे पत्रकार की खोज में रहता है।
जी। जी।
मुझे इस बच्ची में एक अच्छा पत्रकार नज़र आया तो मैंने उसी दृष्टि से सोचा कि इस बच्ची को सहयोग किया जाए जिससे कि आगे बढ़े और समाज का नाम रोशन करे।
जी। रोशनी, जैसा आप बता रहे थे कि आपके पास अभी तीन सौ रुपये हैं एट प्रेजेंट, और यानी यूँ तो आपने जॉब भी करी है प्राइवेट, जैसा आप बता रहे थे, और लेकिन आर्थिक सहयोग इस तरीके का आपको पत्रकारिता प्रोफेशन में आने के बाद कितने लोगों ने करा?
सर अभी तक तो फ़िलहाल में ऐसा कुछ नहीं था, बट यहाँ पे ये जो सहयोग मिला है, ये सहयोग तो मिला ही है सर, लेकिन यहाँ से मुझे एक बहुत ही अच्छी यूँ कह सकते हैं कि एक प्लेटफॉर्म मिला है मुझे। सॉरी।
कोई बात नहीं, मैं अपना क्वेश्चन दोबारा से पूछ लेता हूँ। यूँ तो आपने बहुत सारी जॉब करी है, नौकरी करी है, उसमें आपने काफ़ी सारा पैसा लिया होगा, जॉब पे जो सैलरी मिलती है वो भी करा होगा, लेकिन आप जैसे पत्रकारिता प्रोफेशन में आए हैं तो आपको आर्थिक सहयोग आज तक कितने लोगों ने करा इस तरीके का?
सर आर्थिक सहयोग तो किसी ने नहीं करा, लेकिन मैं जहाँ जाती हूँ वहाँ से मुझे कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलता है और वहाँ से मुझे लगता है कि हाँ मैं कुछ अच्छा कर सकती हूँ।
जी।
और मुझे हौसला बहुत ही ज़्यादा मिला है यहाँ से कि मैं जो मेरा अपना सपना है मैं उसे पूरा कर सकती हूँ।
जी।
और मैं चौधरी सर का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आज मैं यहाँ पे अगर प्रेजेंट हूँ तो समता आवाज़ टीवी चैनल से मनोज अंतानी सर के माध्यम से, और उनका भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, जिन्होंने कि मुझे यहाँ तक आने का मौका दिया और मैं केपी सर से मिल सकी और केपी सर ने मुझे आर्थिक सहयोग किया। और इसके साथ ही साथ मुझे बहुत ही हौसला मिला जो कि मैं अपने शब्दों में नहीं बता सकती।
और हम लोग हैं इस वक्त कनॉट प्लेस K P Choudhary जी के ऑफिस पे, जो बहुत से ज़रूरतमंद लोगों की आर्थिक सहयोग करते हैं, उनको मोटिवेशन करते हैं, उनको संसाधन प्रोवाइड कराते हैं। और अभी हाल ही में एक थाईलैंड जाने वाली बिटिया थी और उसको भी उन्होंने पैंसठ हज़ार रुपये का आर्थिक सहयोग करा था। इस तरीके के बहुत सारे उनके मिशन चलते रहते हैं, वो रातों की नींद तक उनकी गायब रहती है कि सिर्फ बहुजन के लिए। और तेईस तारीख को उनका एक विशाल कार्यक्रम है, आप सब लोग वहाँ पर उपस्थिति प्रदान ज़रूर करें, ताकि एक बहुजन समाज का जो देश का सबसे बड़ा कार्यक्रम होने जा रहा है वो एक अच्छे रूप में सार्थक हो सके। आपने हमारे चैनल से बात करी, धन्यवाद सर।
जी धन्यवाद। जय नमो बुद्धाय।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें, ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।